गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड आज लेंगे हमारा जो टॉपिक है प्रोसेस ऑफ पोस्टिंग, यानी पोस्टिंग करते कैसे है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें जो भी हम लेजर बुक्स में Accounts ओपन करते हैं उसमें हमें पोस्टिंग करनी होती है। हमें कैसे बाइफरकेट किया जाता है प्रोसेस जो है Ledger-Posting की, यानी प्रोसेस कैसे। तो वहाँ यहाँ पे हमें जनरल जो एंट्रीज होती है उसकी पोस्टिंग करनी है और सब्सिडरी बुक्स की। अब फ्रेंड्स एग्ज़ाम में कभी सब्सिडरी बुक्स की पोस्टिंग नहीं आती है, वैसे ही ये साल तो इसको वैसे ही निकाल दिया है। और ये कोरोना इफेक्ट्स के कारण जो भी रीज़न से जो भी कोर्स रिडक्शन हुआ है इसीलिए उन्होंने निकाल दिया, वो तो है ही, पर पहले भी सब्सिडरी बुक्स की पोस्टिंग फ्रेंड्स एग्ज़ाम में नहीं आती थी, कभी नहीं आती थी। सी क्योंकि मार्क्स वाइज एडजस्ट ही नहीं होता, क्योंकि Accounts में हमें पता ही है कि कोर्स बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि लेंदी कोर्स होता है और मार्क्स इतने होते नहीं है, तो सीधी बात है कि यहाँ पे उतना टाइम भी नहीं स्टूडेंट के पास लिखने का होता नहीं। तो यहाँ पे हमें पढ़नी है सिर्फ पोस्टिंग जर्नल की, ठीक है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं, तो जर्नल एंट्री की जो भी पोस्टिंग है फ्रेंड्स वो पढ़ते हैं। यहाँ पे ट्रांजेक्शन है कि हमें 6500 कैश मिल रही है फ्रॉम राज। तो जर्नल क्या होगी, पैसे आ रहे हैं, debit what comes in, cash account debit to Raj account, credit the giver, credit the giver. अब इसकी पोस्टिंग कौन कौन से अकाउंट ओपन करने पड़ेंगे फ्रेंड्स, तो first one is cash account and second one is Raj account. अब पोस्टिंग कैसे करते हैं फ्रेंड, ध्यान से सुनिएगा। पहले कैश अकाउंट में पोस्टिंग करते हैं, तो कैश अकाउंट डेबिट है तो वो तो कंफर्म हो गया कि एंट्री फ्रेंड्स डेबिट साइड ही आएगी, एंट्री डेबिट साइड ही आएगी, यानी जो अकाउंट डेबिट होगा उसकी पोस्टिंग डेबिट साइड आएगी, जो अकाउंट क्रेडिट होगा उसकी पोस्टिंग क्रेडिट साइड आएगी, सीधी बात है। तो कैश अकाउंट डेबिट है तो पोस्टिंग डेबिट साइड ही आएगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स डेबिट साइड पे यानी कैश अकाउंट में हम डेबिट साइड पोस्टिंग करेंगे, पर लिखेंगे क्या, जो Accounts क्रेडिट हो रहा है, यानी पर्टिकुलर में डेट तो सीधी बात है वही डालेंगे जो ट्रांजेक्शन की है, पर पर्टिकुलर्स में अकाउंट कौन सा लिखेंगे, तो राज अकाउंट, जो अकाउंट क्रेडिट हो रहा है वो।
जो अकाउंट क्रेडिट हो रहा है वही लिखेंगे। डन। तो यहाँ पे देख लो ये लेजर में कैश अकाउंट में पोस्टिंग डेबिट साइड ये रही और राज अकाउंट अमाउंट के कॉलम में सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब यानी ये साइड की पोस्टिंग हो गई, यानी डेबिट साइड की पोस्टिंग हो गई। अब लेते क्रेडिट साइड की पोस्टिंग, राज अकाउंट। तो राज के अकाउंट में पोस्टिंग क्रेडिट साइड आएगी। मैंने पहले बोला कि जो अकाउंट डेबिट हो रहा है उसकी पोस्टिंग डेबिट साइड आएगी, जो अकाउंट क्रेडिट हो रहा है पोस्टिंग क्रेडिट, यानी राज के अकाउंट में पोस्टिंग क्रेडिट साइड ही आएगी, वो बात कंफर्म है। अब लिखेंगे क्या, डेट तो जो है ट्रांजैक्शन की वही की वही, और पर्टिकुलर में नेम लिखेंगे डेबिट, डेबिट अकाउंट का, यानी डेबिट अकाउंट कौन सा हो रहा है तो कैश अकाउंट। यानी जब आप कैश में पोस्टिंग कर रहे हो तो लिखेंगे राज अकाउंट, और जब आप राज में पोस्टिंग कर रहे हो लिखेंगे कैश अकाउंट। सीधी बात है, एक दूसरे का ही ऑपोजिट Accounts का ही नेम मेंशन करना है पर्टिकुलर में। तो यहाँ पे बाय कैश अकाउंट 6500, यानी जब आप डेबिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो टू लिखो, वो तो Accounts का रूल्स है, और क्रेडिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो उसके साथ में बाय लिखो। क्लियर है फ्रेंड? पोस्टिंग वही साइड आएगी पर पर्टिकुलर में नेम ऑपोजिट Accounts का, यानी डेबिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो क्रेडिट साइड का नेम मेंशन करना है, क्रेडिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो डेबिट साइड में नेम मेंशन करना है। क्लियर है फ्रेंड्स? अब कौन से कॉलम में क्या लिखना है वो तो पता चल गया, डेट के कॉलम में डेट, पर्टिकुलर के कॉलम में मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। जनरल फोलियो में फ्रेंड हमें कुछ लिखने का होता नहीं है, as a student, as a student हमें कुछ नहीं लिखना होता, ठीक है। और अमाउंट के कॉलम में अमाउंट लिखी जाती है, वो तो बात कंफर्म है, ठीक है। नेक्स्ट, अब फ्रेंड्स वही यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। तो सबसे पहले तो हमें Accounts जो भी जितने भी है प्रिपेयर करने पड़ेंगे। यहाँ पे राज और कैश दोनों ट्रांजेक्शन में है तो दोनों के प्रिपेयर करने पड़ेंगे। फिर to decide the side of the account, यानी पहले हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें कौन सी साइड पे पोस्टिंग करनी है। तो वो तो जर्नल से ही पर जर्नल से ही वो तो डिसाइड होगा, सीधी बात है। तो जर्नल में जो भी अकाउंट डेबिट हो रहा है तो उसको डेबिट साइड पोस्टिंग करो, और जो अकाउंट क्रेडिट हो रहा है उसको क्रेडिट साइड पोस्टिंग करो। डन। और डेबिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो क्रेडिट साइड का नेम मेंशन करो पर्टिकुलर में, और क्रेडिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो डेबिट साइड का नेम मेंशन करो। तो वही है जो इलस्ट्रेशन में हमें एक्सप्लेन किया हुआ है। डेट तो सीधी बात है, डेट डाल दो। यहाँ पे ट्रांजेक्शन था फिफ्टीन अप्रैल का, डन, तो वही डाल दो डेट के कॉलम में, दोनों साइड पे, डेबिट साइड और क्रेडिट साइड, क्योंकि डेट का कॉलम दोनों साइड पे होगा, तो सेम डेट आप दोनों साइड पे डाल दो। डन।
Name of the account in column of particular, तो तो मैंने अभी एक्सप्लेन कर लिया कि डेबिट साइड पोस्टिंग कर रहे हो तो क्रेडिट साइड का नेम मेंशन कर लो, यानी डेबिट साइड आप कैश में पोस्टिंग कर रहे हो तो राज का नेम मेंशन करना पड़ेगा, और आप क्रेडिट साइड राज के कॉलम में पोस्टिंग कर रहे हो तो आपको नेम मेंशन करना पड़ेगा कैश का, ठीक है। वो तो क्लियर है वो तो। और अमाउंट के कॉलम में आप अमाउंट, इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वो तो ट्रांजेक्शन में ही हमें पता है कि कितनी अमाउंट है। तो फ्रेंड ये थी प्रोसेस, बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स। पहले आप फ्रेंड ध्यान से सुनना, जब तक आपकी जर्नल करेक्ट नहीं होगी तो आपकी पोस्टिंग सही होने वाली नहीं है। पहले आपकी जर्नल करेक्ट होनी चाहिए, जो हम पढ़ चुके हैं, यानी आपकी जर्नल रॉन्ग होगी तो पोस्टिंग रॉन्ग ही होगी, क्योंकि जर्नल की तो पोस्टिंग होने वाली है। I am repeating my dear friends, journal की तो ही पोस्टिंग पोस्टिंग होने वाली है, आपकी जर्नल ही रॉन्ग होगी तो पोस्टिंग कहाँ से सही होगी? यानी दोनों मार्क्स कटेंगे आपके, जर्नल के भी, जर्नल रॉन्ग है तो जर्नल के मार्क्स भी कटेंगे, और वही जर्नल की आप पोस्टिंग करोगे तो सीधी बात है कि आपके पोस्टिंग के मार्क्स भी कटेंगे। डन। तो फ्रेंड्स अब लेते हैं बेसिक यहाँ पे, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे हमारा सम नंबर वन, जो जर्नल के बेस पे, यानी जर्नल के बेस वाले एग्जाम में पहले भी वही आते थे, यानी पहले जर्नल की पोस्टिंग एग्जाम में आएगी, पहले भी वही आते, और इस साल तो आफ्टर रिडक्शन ऑफ कोर्स, यानी कोर्स जो हमारे गुजरात बोर्ड ने रिड्यूस कर दिया, उसमें सब्सिडरी बुक्स की तो जर्नल हमें पढ़नी ही नहीं, वैसे भी वो आती ही नहीं थी, वो कभी नहीं आती थी, और वो वैसे भी यूज़फुल नहीं है उतनी, ठीक है। तो ये वाले वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट वीडियो से हम सम नंबर वन लेंगे, ठीक है। Have a good day.